Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 14 November 2022 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली हेडिंग हम ले रहे हैं कि बाली में परवान चढ़ेगी भारतीय कूटनीति। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय यात्रा पर गए हैं इंडोनेशिया के बाली में। इंडोनेशिया के बाली में भारतीय कूटनीति परवान चढ़ती दिखेगी। मौका होगा दुनिया के दिग्गज 20 देशों के समूह जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें भाग लेने के लिए सोमवार को बाली रवाना होंगे। वे शिखर सम्मेलन में भाग लेने के अलावा इसमें हिस्सा लेने वाले 10 देशों के प्रमुखों से सीधी द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। इसमें बहुपक्षीय व द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा होगी। चूंकि जी ट्वेंटी संगठन का अगला मुखिया भारत है और इसकी अगली बैठक सितंबर 2023 में नई दिल्ली में होगी, तो इस लिहाज से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की योजना बाली में ज्यादा से ज्यादा नेताओं से मिलकर उन्हें भारत आने का न्योता देने की है। शिखर सम्मेलन में रूस, यूक्रेन युद्ध और चीन से तनाव जैसे मुद्दे छाए रहने के आसार हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 से 16 नवंबर तक बाली में रहेंगे। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 15 से 16 नवंबर को होगा। विदेश सचिव विनय क्वात्रा ने बताया कि शिखर सम्मेलन तीन सत्रों में होगा और प्रधानमंत्री इन तीनों सत्रों में दूसरे वैश्विक नेताओं के साथ हिस्सा लेंगे। नेक्स्ट न्यूज है, आतंकी फंडिंग रोकने के लिए विश्व समुदाय को एकजुट करेगा भारत। पाकिस्तान के फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की निगरानी सूची से बाहर आने के बाद सीमा पार से आतंकी फंडिंग बढ़ने की आशंका को देखते हुए भारत इसके खिलाफ वैश्विक सहयोग बढ़ाने की दिशा में जुटा है। मुंबई और दिल्ली में आतंकवाद के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र समिति की बैठक में पाकिस्तान में मौजूद आतंकी नेटवर्क के खतरे के प्रति दुनिया को आगाह करने के बाद इस हफ्ते दिल्ली में आतंकी फंडिंग रोकने के उपायों पर चर्चा के लिए दुनिया के 75 देशों का no money for terror K N O W no for money terror सम्मेलन होने जा रहा है। इसके पहले इंटरपोल की महासभा की बैठक में गृह मंत्री अमित शाह आतंकी फंडिंग, संगठित अपराध और ड्रग्स तस्करी के नेटवर्क को ध्वस्त करने के लिए सभी देशों की एकजुटता का आह्वान कर चुके हैं। भारत में सीमा पार से संचालित आतंकी गतिविधियों के आंकड़ों से साफ है कि पाकिस्तान के दो सौ, दो हज़ार सत्रह में एफ ए टी एफ की निगरानी सूची में आने के बाद से इसमें कमी आई थी। इसके कारण पाकिस्तान में भारत विरोधी आतंकी संगठनों, उसके सरगनाओं की सक्रियता और उन्हें सरकार की ओर से मिल रहे खुलेआम समर्थन पर रोक थी।
नेक्स्ट न्यूज है कि अंग्रेजों ने तीन साल में जीता दूसरा विश्व कप। एडिलेड में दूसरे सेमीफाइनल में भारत को 10 विकेट से हराने वाली इंग्लिश टीम ने रविवार को मेलबर्न क्रिकेट मैदान में पड़ोसी देश पाकिस्तान को पाँच विकेट से हराकर टी ट्वेंटी विश्व कप अपने नाम किया है। वह दुनिया की अकेली ऐसी टीम बन गई जिसने तीन साल के अंतराल में दो विश्व कप जीते हैं। इस टीम ने वर्ष 2019 में न्यूजीलैंड को ज्यादा चौकों छक्कों के आधार पर हराकर अपने देश में ही वनडे विश्व कप जीता था। वह इस समय दोनों प्रारूपों की चैंपियन है। दुनिया की सबसे खूंखार सीमित ओवरों की टीम इंग्लैंड का इस टूर्नामेंट में आयरलैंड से हारने के बाद सेमीफाइनल में पहुंचना भी मुश्किल लग रहा था, लेकिन जोस बटलर की टीम ने सभी को चारों खाने चित्त करते हुए दूसरी बार टी ट्वेंटी विश्व कप अपने नाम किया है। नेक्स्ट न्यूज है कि जजों की नियुक्ति की कोलेजियम व्यवस्था में पारदर्शिता की कमी। न्यायाधीशों की नियुक्ति की कोलेजियम व्यवस्था एक बार फिर चर्चा में है। कानून मंत्री कई मौकों पर कोलेजियम व्यवस्था पर सवाल उठा चुके हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट सरकार द्वारा कोलेजियम की सिफारिशों को लंबे समय तक लंबित रखने को अस्वीकार बता चुका है। जाहिर है कि उच्च न्यायालय में जजों की नियुक्ति को लेकर सब कुछ ठीक नहीं है। विशेषज्ञ कोलेजियम व्यवस्था को ठीक तो मानते हैं, लेकिन इसमें पारदर्शिता की कमी को भी स्वीकारते हैं। उनके अनुसार कोलेजियम व्यवस्था में सुधार की जरूरत है और इसकी जिम्मेदारी न्यायपालिका की है। कुछ विशेषज्ञ राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग जैसे कानून फिर लाने की बात कर रहे हैं। उच्च न्यायालिका न्यायपालिका यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति में कोलेजियम व्यवस्था लागू है। प्रधान न्यायाधीश और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीशों का कोलेजियम नियुक्ति की सिफारिश करता है और उस पर सरकार नियुक्तियां करती है। कई बार सरकार भेजे गए नाम पर सवाल उठाते हुए मामला पुनर्विचार के लिए भेज देती है, लेकिन जब कोलेजियम सिफारिश दोहराता है तो कई बार सरकार मामले को लंबे समय तक दबाकर बैठ जाती है क्योंकि इसकी समय सीमा तय नहीं है। यह व्यवहार बताता है कि सरकार कोलेजियम व्यवस्था से संतुष्ट नहीं है। नेक्स्ट न्यूज है कि सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे चार दिवसीय फ्रांस यात्रा पर। थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे भारत और फ्रांस की सेनाओं के बीच विश्वास के बंधन को और मजबूत करने के उद्देश्य से रविवार को चार दिवसीय यात्रा पर फ्रांस रवाना हो गए। सेना प्रमुख 14 से 17 नवंबर तक फ्रांस दौरे पर होंगे। चार दिवसीय यात्रा के दौरान जनरल पांडे दोनों देशों के बीच रक्षा सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से अपने समकक्ष और फ्रांस के वरिष्ठ सैन्य नेतृत्व से मुलाकात करेंगे। सेना ने कहा कि general Pande New Chapel Indian Memorial पर पुष्पांजलि भी अर्पित करेंगे, जो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 4742 भारतीय सैनिकों के बलिदान की याद दिलाता है। सेना प्रमुख इकोले मिलिट्री का दौरा करेंगे, जिसमें पेरिस में विभिन्न सैन्य प्रशिक्षण प्रतिष्ठान शामिल हैं।
ब्लिंकन से मिले जयशंकर, यूक्रेन युद्ध पर की चर्चा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने रविवार को यहां अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात की और यूक्रेन में युद्ध, भारत प्रशांत क्षेत्र की स्थिति, ऊर्जा से जुड़े मुद्दों और द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा की। दोनों नेताओं के बीच यह बैठक कंबोडिया की राजधानी नोमपेह में आसियान भारत शिखर सम्मेलन के इतर हुई। विदेश मंत्री जयशंकर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के साथ यात्रा पर हैं, जो यहां आसियान भारत शिखर सम्मेलन और सत्रहवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। जयशंकर और ब्लिंकन की मुलाकात 15-16 नवंबर को इंडोनेशिया के बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से ठीक पहले हुई है और जहां प्रधानमंत्री मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के बीच द्विपक्षीय मुलाकात संभावित है। नेक्स्ट न्यूज है बिजनेस पेज से कि एफपीआई का लौटने लगा भरोसा, नवंबर में किया उन्नीस हजार करोड़ का निवेश। विदेशी निवेशकों का भारतीय बाजारों में भरोसा लौटने लगा है। यही कारण है कि विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक नवंबर में अब तक इक्विटी में करीब उन्नीस हजार करोड़ रुपए का निवेश कर चुके हैं। अमेरिका में महंगाई में नरमी और डॉलर के डॉलर में कमजोरी का भी भारतीय बाजारों को लाभ मिला है। एफपीआई ने भारतीय बाजारों में अक्टूबर के दूसरे पखवाड़े से ही निवेश बढ़ाना शुरू कर दिया था। यही कारण था कि पिछले महीने एफपीआई की इक्विटी बिकवाली केवल आठ करोड़ रुपए ही रही थी। इसमें पहले सितंबर में एफपीआई ने इक्विटी से सात हजार छह सौ चौबीस करोड़ रुपए की निकासी की थी। हालांकि इस वर्ष अगस्त और जुलाई में एफपीआई ने भारतीय बाजारों में भरोसा जताते हुए इक्विटी में क्रमशः इक्यावन हजार दो सौ करोड़ रुपए और पांच हजार करोड़ रुपए का निवेश किया था। नेक्स्ट न्यूज है, दुनिया में भारतीय उत्पादों की प्रतिस्पर्धा आसान करेंगे जलमार्ग। अधिक लागत के बोझ के कारण विश्व बाजार में प्रतिस्पर्धा में पिछड़ने वाले भारतीय उत्पादों के लिए संभावनाओं के नए द्वार खोले जा रहे हैं। उद्योग एवं वाणिज्य मंत्रालय ने ढुलाई लागत यानी लॉजिस्टिक कॉस्ट को तेरह से घटाकर आठ प्रतिशत लाने का लक्ष्य रखा है। तो पीएम गतिशक्ति योजना के तहत पत्तन, पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय ने उसके लिए रोड मैप बनाकर काम तेज कर दिया है। रेल और सड़क मार्ग से माल परिवहन पर निर्भरता कम करते हुए कुल एक सौ नौ नदियों पर एक सौ ग्यारह जलमार्ग का नेटवर्क तैयार करने का लक्ष्य बनाया गया है। केंद्रीय पत्तन, पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने बताया कि पीएम गतिशक्ति योजना के तहत नए जलमार्ग बनाने का पूरा विजन तैयार किया गया है। नेक्स्ट न्यूज है इंटरनेशनल पेज से।
पहली न्यूज़ है, इजराइल के राष्ट्रपति ने नेतन्याहू को सरकार बनाने के लिए किया आमंत्रित। इजराइल के राष्ट्रपति इशाक हजोंग ने रविवार को पूर्व प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को नई सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया है। नेतन्याहू को नेसेट यानी जो इजराइल की संसद है के चौंसठ सदस्यों का समर्थन है। पिछले बुधवार को केंद्रीय चुनाव समिति के अध्यक्ष के से चुनाव के परिणाम प्राप्त करने के तुरंत बाद इजराइल के राष्ट्रपति ने राजनीतिक दलों के नेताओं के साथ चर्चा शुरू कर दी थी। नेतन्याहू के पास सरकार बनाने के लिए 28 दिन का समय होगा। अगर 28 दिनों में सरकार का गठन नहीं हो पाता है तो राष्ट्रपति उन्हें 14 दिन और दे सकते हैं। लिकुड पार्टी के नेता नेतन्याहू को शास, यूनाइटेड तोराह जुदेम और रिलीजियस जिनियम सहित दक्षिणपंथ दलों का समर्थन मिला है। नेक्स्ट न्यूज है कि तेल निर्यातक सऊदी अरब में हाइड्रोजन से कारें चलेंगी। दुनिया में सर्वाधिक प्रदूषण फैलाने वाले देशों में से एक सऊदी अरब ने हानिकारक गैसों का उत्सर्जन कम करने के लिए व्यापक कार्य योजना बनाई है। इस कार्य योजना के तहत सऊदी अरब में कारें और अन्य वाहन हाइड्रोजन से चलाए जाएंगे। समुद्र के लॉजिस्टिक कचरे को रिसाइकिल कर उसमें कई तरह के उत्पाद बनाए जाएंगे। रेगिस्तान में करोड़ों पौधे लगाकर कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर कम किया जाएगा। सऊदी अरब ने यह कार्य योजना मिस्र में हो रहे पर्यावरण सम्मेलन में सार्वजनिक की है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की कक्षा में 908 दिन बाद लौटा बोइंग का अंतरिक्ष यान। अमेरिकी विमान कंपनी निर्माता कंपनी बोइंग के एक मानव रहित अंतरिक्ष यान ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। इस अंतरिक्ष यान का निर्माण करने वाली कंपनी बोइंग ने कहा है कि 2.5 वर्ष यानी लगभग ढाई वर्ष पृथ्वी की कक्षा में रहने के बाद यह शनिवार को धरती पर उतर गया। कंपनी ने कहा है कि बोइंग ने एक्स थर्टी सेवन बी कक्षीय परीक्षण यान का निर्माण किया। यह यान फ्लोरिडा में नासा के केनेडी स्पेस सेंटर में शनिवार सुबह पाँच बज के बाईस मिनट बजे लैंड हुआ। इससे पहले 908 दिन कक्षा में रहकर इसने नया रिकॉर्ड कायम किया है। तो ये आज का यानी 14 नवंबर 2022 का Dainik Jaagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।